भी आज औपचारिक शुभारंभ होगा। मैं आपको बधाई देना चाहूँगा इस नाते से भी, जहाँ हमने आधुनिक विकास को लेकर के नए आयाम बनाने का निर्णय किया है, वहीं आपकी मौजूदगी में पिछले समय जो सांस्कृतिक अनुष्ठान का पर्व, खास करके बाबा महाकाल के महालोक के बाद तेरह तेरह अलग अलग प्रकार की धार्मिक गतिविधियों का हमने हमारे अपने, चाहे ओरछा का राजा राम का मंदिर हो, सलकनपुर का मंदिर हो, कटनी की मैहर की माता का स्थान हो, सभी स्थानों पर विकास के समान रूप से काम किए। लेकिन ये धार्मिक पर्यटन को बढ़ाते बढ़ाते अब हमारे सभी प्रकार के पर्यटन को क्षेत्र को बढ़ाने के लिए भी विविध आयामों का एक प्लेटफॉर्म हमने खड़ा किया है। मुझे इस बात की प्रसन्नता है, खास करके हमारे अपने इस आयोजन में काल की गणना की नगरी उज्जैन, जो आदिकाल से अपने खगोल ज्ञान और समय गणना के नाते से जानी जाती थी, और हमारे अपने उस शुद्ध समय की गणना 300 साल पहले तक दुनिया में होती थी, लेकिन 300 साल से अभी वर्तमान में ग्रीनविच से इसकी समय की गणना होती है। लेकिन हम सब जानते हैं ये तारों की, चाँद की गणना दुनिया आज करने लगी होगी। हमारे यहाँ तो हजारों हजार साल से चंद्रोदय, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, सूर्यास्त, सूर्योदय, ये जो हमारा समय का महत्ता रहती है, वो पंचांग के अंदर से हमारे मांगलिक सारे पर्व त्योहार ये हमारे अपने पंडित जी कभी से निकाल देते हैं। मुझे इस बात की प्रसन्नता है, आज नई एक वैदिक घड़ी की शुरुआत हो रही है, जो आपके माध्यम से विश्व की पहली वैदिक घड़ी, जो हमारे भारतीय समय की दृष्टि से हमारे शुद्ध मंगल के समय की, शुद्ध मांगलिक कार्यों के लिए समय गणना की वो हमारी रचना दुनिया देखेगी, जिसके माध्यम से हमारी प्राचीन काल गणना के समय को महत्ता मिलेगी। एक और बड़ा आयोजन, जब सुशासन की बात होती है तो हमारे यहाँ राजा राम से उनका राम राज्य की बात आती है। विक्रमादित्य का सुशासन 2000 साल पहले होता है। मुझे इस बात की प्रशंसा करने में कोई संकोच नहीं होगा, आज भी आपके नेतृत्व में सुशासन की धमक दुनिया देख रही है। मुझे इस बात का अत्यंत हर्ष है, आनंद है। और आज के इस आयोजन में सम्राट विक्रमादित्य का वो सुशासन याद करते हुए उस विक्रमोत्सव की शुरुआत भी आप करेंगे। मैं आपका वंदन करता हूं, अभिनंदन करता हूं और एक बार फिर करतल ध्वनि से आपका सारे पंद्रह लाख से ज्यादा जुड़े हुए सारे हमारे अपने भाई बहन आपका स्वागत करते हैं। मैं मध्य प्रदेश की धरती पर आपके समय देने का आभार भी मानता हूं और उम्मीद करता हूं कि विकास के इस क्रम को आपका आशीर्वाद लगातार मिलता रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय मुख्यमंत्री जी स्वागत उद्बोधन के लिए। और अब हम आदरणीय प्रधानमंत्री जी से निवेदन करेंगे कि वे सत्रह हजार करोड़ की लागत से सैंतीस परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण करें। साथ ही साथ मध्य प्रदेश के समस्त जिलों में साइबर तहसील का शुभारंभ और विश्व की सबसे अद्भुत विक्रमादित्य वैदिक घड़ी उज्जैन का उद्घाटन रिमोट का बटन दबाकर करने की कृपा करें।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय प्रधानमंत्री जी आपकी अनूठी सौगातों के लिए। संपूर्ण राष्ट्र विकास की राह को आसान बना रहा है रेल मार्ग। आइए देखते हैं इसी पर आधारित एक लघु फिल्म।
बीते दस वर्षों में प्रधानमंत्री के नेतृत्व में रेलवे के कायाकल्प से जुड़े इस अभियान को मिली है अभूतपूर्व गति।
साथियों, बीते दस वर्षों में हम सभी ने एक नया भारत बनते देखा है और रेलवे में तो परिवर्तन साक्षात हम अपनी आँखों के सामने देख रहे हैं।
इस क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा मध्य प्रदेश में किया जा रहा है 2000 करोड़ रुपए से अधिक की रेल परियोजनाओं का राष्ट्र को समर्पण। राज्य के नर्मदापुरम जिले में Powarkheda Jujharpur railway single line flyover के बनने से पैसेंजर ट्रेनों एवं मालगाड़ियों का संचालन होगा आसान। साथ ही इटारसी और आसपास के क्षेत्रों में रेल परिचालन होगा सुगम।
मध्य प्रदेश को उत्तर प्रदेश से जोड़ने वाली नवनिर्मित वीरांगना लक्ष्मीबाई झांसी जाखलौन रेल लाइन और धौरा आगासो तीसरी रेल लाइन से व्यस्त झांसी बीना रेल सेक्शन पर ट्रेनों का सुगम परिचालन हो सकेगा और बुंदेलखंड रीजन में होगा आर्थिक सामाजिक विकास। राज्य में new Sumawali Jaura Alapur rail line के निर्माण से इस क्षेत्र में बढ़ेगी रेल कनेक्टिविटी। ये रेल परियोजनाएँ जहाँ राज्य में रेल संपर्क को सुगम बनाएँगी, वही विकसित मध्य प्रदेश और विकसित भारत के संकल्प को करेंगे सिद्ध।
माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में आज़ादी के इस अमृत काल में हमारा मध्य प्रदेश माननीय मुख्यमंत्री जी डॉक्टर मोहन यादव जी के नेतृत्व में प्रगतिशील प्रदेश के रूप में उभर रहा है। और अब मध्य प्रदेश की विकास गाथा को प्रस्तुत किया जाएगा एक लघु फ़िल्म के माध्यम से।
मेरे लिए सबसे बड़ी जाति है गरीब, मेरे लिए सबसे बड़ी जाति है युवा, मेरे लिए सबसे बड़ी जाति है महिलाएँ, मेरे लिए सबसे बड़ी जाति है किसान।
यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा देश के प्रत्येक नागरिक को सशक्त बनाने एवं दो तक भारत को विश्व का विकसित राष्ट्र बनाने के उद्देश्य से विकसित भारत संकल्प महाअभियान की शुरुआत की गई है। प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में मध्य प्रदेश के युवा एवं ऊर्जावान मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव मध्य प्रदेश को विकसित राज्य बनाने के लिए प्रयासरत हैं। प्रदेश में अधोसंरचना विकास, बिजली, सड़क, पानी, शिक्षा एवं स्वास्थ्य के साथ साथ सर्वहारा वर्गों के कल्याण के लिए कई विकास परियोजनाएँ चल रही हैं। विकसित भारत विकसित मध्य प्रदेश संकल्पना को नई ऊंचाइयाँ प्रदान करने के लिए मध्य प्रदेश में रजिस्ट्री के बाद नामांतरण और लैंड रिकॉर्ड्स के अपडेशन को त्वरित बनाने के लिए प्रदेश के समस्त जिलों में साइबर तहसील व्यवस्था लागू की जा रही है, जिससे नामांतरण और बंटवारे के विवादों में कमी आएगी। काल गणना का केंद्र रहे बाबा महाकाल की नगरी उज्जैन में भारतीय काल गणना के अनुरूप सूक्ष्म, शुद्ध, त्रुटि रहित एवं प्रामाणिक काल परिमाण के लिए विश्व की पहली वैदिक घड़ी की स्थापना की जा रही है, जिससे विश्व में भारत की प्राचीन सभ्यता और पहचान की पुनर्स्थापना होगी। मध्य प्रदेश में जन कल्याण के लिए किए जा रहे कार्यों में अधोसंरचना विकास के अंतर्गत करीब 6,400 करोड़ रुपए की चार नई सिंचाई परियोजनाएँ प्रारंभ की जा रही हैं, जिससे लगभग बहत्तर हजार हेक्टेयर भूमि सिंचित होगी और प्रदेश के जनजातीय बाहुल्य अनूपपुर, डिंडोरी एवं मंडला जिलों के बड़ी संख्या में किसान लाभान्वित होंगे। विद्युत व्यवस्था सुदृढ़ीकरण के लिए करीब 800 करोड़ लागत वाले छह नए विद्युत पावर सब स्टेशनों की स्थापना की जा रही है। इन नई परियोजनाओं से प्रदेश के 11 जिले लाभान्वित होंगे। प्रदेश में सड़कों के विस्तार के लिए लगभग 600 करोड़ रुपए की पाँच नई परियोजनाएँ प्रारंभ की जा रही हैं, जिनसे प्रदेश के अनेक शहर, कस्बे और ग्रामीण क्षेत्रों में विकास का मार्ग प्रशस्त होगा। इन विकास कार्यों सहित कुल सत्रह हजार करोड़ रुपए की लागत वाली जनहितैषी नई विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास माननीय प्रधानमंत्री जी के कर कमलों से आज किया जा रहा है। मध्य प्रदेश प्रधानमंत्री जी के विकसित भारत दो के राष्ट्रीय संकल्प को साकार करने के लिए राष्ट्र निर्माण में अपना निरंतर योगदान देने के लिए दृढ़ संकल्पित है।
और अब ससम्मान मैं निवेदन करना चाहूंगी आदरणीय प्रधानमंत्री जी से, जिन्होंने भारत को सर्वश्रेष्ठतम देश बनाने की अलख हर भारतवासी के हृदय में उत्पन्न की है, ऐसे संपूर्ण विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय जननेता, हम सभी के प्रेरणा स्रोत यशस्वी प्रधानमंत्री जी से हम विनम्रतापूर्ण आग्रह करना चाहेंगे कि वह अपनी अमृत वाणी से हम सभी का मार्गदर्शन करने की कृपा करें।
नमस्कार। विकसित राज्य से विकसित भारत अभियान, आज हम मध्य प्रदेश के हमारे भाई बहनों के साथ जुड़ रहे हैं। लेकिन इस पर बात करने से पहले मैं डिंडोरी सड़क हादसे पर अपना दुख व्यक्त करता हूं। इस हादसे में जिन लोगों ने अपने परिजनों को खोया है, मेरी संवेदनाएं उनके साथ हैं। जो लोग घायल हैं, उनके उपचार की हर व्यवस्था सरकार कर रही है। दुख की इस घड़ी में मैं मध्य प्रदेश के लोगों के साथ हूं। साथियों, इस समय एमपी की हर लोकसभा, विधानसभा सीट पर विकसित मध्य प्रदेश के संकल्प के साथ लाखों साथी जुड़े हैं। बीते कुछ दिनों से देश के अलग अलग राज्यों ने ऐसे ही विकसित होने का संकल्प लिया है, क्योंकि भारत तभी विकसित होगा जब राज्य विकसित होंगे। आज इस संकल्प यात्रा से मध्य प्रदेश जुड़ रहा है। मैं आप सभी का अभिनंदन करता हूं। साथियों, कल से ही एमपी में नौ दिन का विक्रमोत्सव शुरू होने वाला है। यह हमारी गौरवशाली विरासत और वर्तमान के विकास का उत्सव है।
हमारी सरकार विरासत और विकास को कैसे एक साथ लेकर चलती है, इसका प्रमाण उज्जैन में लगी वैदिक घड़ी भी है। बाबा महाकाल की नगरी कभी पूरी दुनिया के लिए काल गणना का केंद्र थी, लेकिन उस महत्व को भुला दिया गया था। अब हमने विश्व की पहली विक्रमादित्य वैदिक घड़ी फिर से स्थापित की है। ये अपने समृद्ध अतीत को पुनः याद करने का सिर्फ अवसर भर है, ऐसा नहीं है। ये उस काल चक्र भी की भी साक्षी बनने वाली है जो भारत को विकसित बनाएगा। साथियों, आज एमपी की सभी लोकसभा सीटों को एक साथ लगभग सत्तर हजार करोड़ रुपए की विकास परियोजना मिली है। इनमें पेयजल और सिंचाई की परियोजनाएं, सड़क, रेल, खेल परिसर, सामुदायिक सभागार और अन्य उद्योगों में जुड़े प्रोजेक्ट्स हैं। कुछ दिन पहले ही एमपी के 30 से अधिक रेलवे स्टेशनों के आधुनिकीकरण पर भी काम शुरू हुआ है। भाजपा की डबल इंजन सरकार ऐसे ही डबल स्पीड से विकास कर रही है। ये परियोजनाएं एमपी के लोगों का जीवन आसान बनाएगी, यहां निवेश और नौकरियों के नए अवसर बनाएगी। इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत बधाई। साथियों, आज चारों तरफ एक ही बात सुनाई देती है, अब की बार 400 पार, अब की बार 400 पार। पहली बार ऐसा हुआ है जब जनता ने खुद अपनी प्रिय सरकार की वापसी के लिए ऐसा नारा बुलंद कर दिया है।
ये नारा बीजेपी ने नहीं, बल्कि देश की जनता जनार्दन का दिया हुआ है। मोदी की गारंटी पर देश का इतना विश्वास भाव विभोर करने वाला है। लेकिन साथियों, हमारे लिए ये सिर्फ तीसरी बार सरकार बने का, सरकार बनाने का सिर्फ लक्ष्य है, ऐसा नहीं है। हम तीसरी बार में देश को तीसरी बड़ी आर्थिक महाशक्ति बनाने के लिए चुनाव में उतर रहे हैं। हमारे लिए सरकार बनाना अंतिम लक्ष्य नहीं है। हमारे लिए सरकार बनाना देश बनाने का माध्यम है। यही हम मध्य प्रदेश में भी देख रहे हैं। बीते दो दशक से निरंतर आप हमें अवसर दे रहे हैं। आज भी विकास के लिए कितनी उमंग, कितना उत्साह है, ये आपने नई सरकार के बीते कुछ, कुछ महीनों में देखा है। और अभी मैं मेरे सामने स्क्रीन पर देख रहा हूं, लोग ही लोग नजर आ रहे हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंस पर कार्यक्रम हो और 15 लाख से ज्यादा लोग जुड़े हो, 200 से अधिक स्थानों पर जुड़े हो, ये घटना सामान्य नहीं है। और मैं मेरी आंखों से यहां सामने देख रहा हूं कि टीवी पे कितना उत्साह है, कितना उमंग है, कितना जोश दिखाई दे रहा है। मैं फिर एक बार मध्य प्रदेश के भाइयों के इस प्यार को नमन करता हूं, आपके इस आशीर्वाद को प्रणाम करता हूं। साथियों, विकसित मध्य प्रदेश के निर्माण के लिए डबल इंजन सरकार खेती, उद्योग और टूरिज्म, इन तीनों पर बहुत बल दे रही है। आज मां नर्मदा वहां पर बन रही तीन जल परियोजनाओं का भूमि पूजन हुआ है।
इन परियोजनाओं से आदिवासी क्षेत्रों में सिंचाई के साथ साथ पेयजल की समस्या का भी समाधान होगा। सिंचाई के क्षेत्र में मध्य प्रदेश में हम एक नई क्रांति होते देख रहे हैं। केन बेतवा लिंक परियोजना से बुंदेलखंड के लाखों परिवारों का जीवन बदलने वाला है। जब किसान के खेत तक पानी पहुंचता है तो इससे बड़ी सेवा उसकी क्या हो सकती है। भाजपा सरकार और कांग्रेस की सरकार के बीच का क्या अंतर होता है, इसका उदाहरण सिंचाई योजना भी है। 2014 से पहले के 10 वर्षों में देश में लगभग 40 लाख हेक्टेयर भूमि को सूक्ष्म सिंचाई के दायरे में लाया गया था, लेकिन बीते 10 वर्ष के हमारे सेवा काल में इसका दो गुना यानी लगभग 90 लाख हेक्टेयर खेती को सूक्ष्म सिंचाई से जोड़ा गया है। ये दिखाता है कि भाजपा सरकार की प्राथमिकता क्या है। ये दिखाता है कि भाजपा सरकार यानी गति भी प्रगति भी। साथियों, छोटे किसानों की एक और बड़ी परेशानी गोदाम की कमी की रही है। इसके कारण छोटे किसानों को औने पौने दाम पर अपनी उपज मजबूरी में बेचनी पड़ती थी। अब हम भंडारण से जुड़ी दुनिया की सबसे बड़ी योजना पर काम कर रहे हैं। आने वाले वर्षों में देश में हजारों की संख्या में बड़े गोदाम बनाए जाएंगे। इससे 700 लाख मैट्रिक टन अनाज के भंडारण की व्यवस्था देश में बनेगी। इस पर सरकार सवा लाख करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च करने जा रही है। साथियों, हमारी सरकार गांव को आत्मनिर्भर बनाने पर बहुत बल दे रही है। इसके लिए सहकारिता का विस्तार किया जा रहा है।
अभी तक हम दूध और गन्ने के क्षेत्र में सहकारिता के लाभ देख रहे हैं। भाजपा सरकार अनाज, फल, सब्जी, मछली ऐसे हर सेक्टर में सहकारिता पर बल दे रही है। इसके लिए लाखों गांवों में सहकारी समितियों का, सहकारी संस्थानों का गठन किया जा रहा है। कोशिश यही है कि खेती हो, पशुपालन हो, मधुमक्खी पालन हो, मुर्गी पालन हो, मछली पालन हो, हर प्रकार से गांव की आय बढ़े। साथियों, गांव के विकास में अतीत में एक और बहुत बड़ी समस्या रही है। गांव की जमीन हो, गांव की प्रॉपर्टी हो, उसको लेकर अनेक विवाद रहते थे। गांव वालों को जमीन से जुड़े छोटे छोटे काम के लिए तहसीलों के चक्कर काटने पड़ते थे। अब ऐसी समस्याओं को हमारी डबल इंजन की सरकार पीएम स्वामित्व योजना के जरिए स्थायी समाधान निकाल रही है। और मध्य प्रदेश तो स्वामित्व योजना के तहत बहुत अच्छा काम कर रहा है। मध्य प्रदेश में शत प्रतिशत गांवों का ड्रोन से सर्वे किया जा चुका है। अभी तक 20 लाख से अधिक स्वामित्व कार्ड दिए जा चुके हैं। ये जो गांव के घरों के कानूनी दस्तावेज मिल रहे हैं, इससे गरीब कई तरह के विवादों से बचेगा। गरीब को हर मुसीबत से बचाना ही तो मोदी की गारंटी है। आज मध्य प्रदेश के सभी 55 जिलों में साइबर तहसील कार्यक्रम का भी विस्तार किया जा रहा है। अब नामांतरण, रजिस्ट्री से जुड़े मामलों का समाधान डिजिटल माध्यम से ही हो जाएगा। इससे भी ग्रामीण परिवारों का समय भी बचेगा और खर्च भी बचेगा। साथियों, मध्य प्रदेश के नौजवान चाहते हैं कि एमपी देश के अग्रणी औद्योगिक राज्यों में से एक बने।
मैं एमपी के हर नौजवान को, विशेष रूप से फर्स्ट टाइम वोटर को कहूंगा कि आपके लिए बीजेपी सरकार नए अवसर बनाने में कोई कसर बाकी नहीं रख रही। आपके सपने ही मोदी का संकल्प है। मध्य प्रदेश आत्मनिर्भर भारत का, मेक इन इंडिया का एक मजबूत स्तंभ बनेगा। मुरैना के सीतापुर में mega leather and footwear cluster, Indore में रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री के लिए पार्क, मंदसौर के इंडस्ट्रियल पार्क का विस्तार, धार इंडस्ट्रियल पार्क का नया निर्माण, ये सब कुछ इसी दिशा में उठाए जा रहे कदम है। कांग्रेस की सरकारों ने तो मैन्युफैक्चरिंग की हमारी पारंपरिक ताकत को भी बर्बाद कर दिया था। हमारे यहां खिलौना बनाने की कितनी बड़ी परंपरा रही है, लेकिन स्थिति ये थी कि कुछ साल पहले तक हमारे बाजार और हमारे घर विदेशी खिलौनों से ही भरे पड़े थे। हमने देश में खिलौना बनाने वाले अपने पारंपरिक साथियों को, विश्वकर्मा परिवारों को मदद दी। आज विदेशों से खिलौनों का आयात बहुत कम हो गया है, बल्कि जितने खिलौने हम आयात करते थे उससे ज्यादा खिलौने आज निर्यात कर रहे हैं। हमारे बुधनी के खिलौना बनाने वाले साथियों के लिए भी अनेक अवसर बनने वाले हैं। आज बुधनी में जिन सुविधाओं पर काम शुरू हुआ है, उससे खिलौना निर्माण को बल मिलेगा। भाइयों और बहनों, जिनको कोई नहीं पूछता उनको मोदी पूछता है। देश में ऐसे पारंपरिक काम से जुड़े साथियों की मेहनत का प्रचार करने का जिम्मा भी अब मोदी ने उठा लिया है। मैं देश दुनिया में आपकी कला, आपके कौशल का प्रचार कर रहा हूं और करता रहूंगा।
जब मैं विदेशी अतिथियों को कुटीर उद्योग में बने सामान उपहार के रूप में देता हूं तो आपका भी प्रचार करने का पूरा प्रयास करता हूं। जब मैं लोकल के लिए वोकल होने की बात करता हूं तो आपके उज्जवल भविष्य के लिए घर घर एक प्रकार से बात पहुंचाता हूं। साथियों, बीते दस वर्षों में पूरे विश्व में भारत की साख बहुत अधिक बढ़ी है। आज दुनिया के देश भारत के साथ दोस्ती करना पसंद करते हैं। कोई भी भारतीय आज विदेश जाता है तो उसको बहुत सम्मान मिलता है। भारत की इस बढ़ी हुई साख का सीधा लाभ निवेश में होता है, पर्यटन में होता है। आज अधिक से अधिक लोग भारत आना चाहते हैं। भारत आएंगे तो एमपी आना तो बहुत स्वाभाविक है, क्योंकि एमपी तो अजब है, एमपी तो गजब है। पिछले कुछ वर्षों में ओंकारेश्वर और ममलेश्वर में श्रद्धालुओं की संख्या में भारी बढ़ोतरी हुई है। ओंकारेश्वर आदि गुरु शंकराचार्य की स्मृति में विकसित किए जा रहे एकात्म धाम के निर्माण में ये संख्या और बढ़ेगी। उज्जैन में 2028 में सिंहस्थ कुंभ भी होने वाला है। इंदौर के इच्छापुर से ओंकारेश्वर तक फोर लेन सड़क के बनने से श्रद्धालुओं को और सुविधा होगी। आज जिन रेल परियोजनाओं का उद्घाटन हुआ है, उससे भी मध्य प्रदेश की कनेक्टिविटी और सशक्त होगी। जब कनेक्टिविटी बेहतर होती है तो खेती हो, पर्यटन हो या फिर उद्योग, हर किसी को लाभ होता है। साथियों, बीते दस वर्ष में हमारी नारी शक्ति के उत्थान के रहे हैं। मोदी की गारंटी थी कि माताओं बहनों के जीवन से हर असुविधा, हर कष्ट को दूर करने का ईमानदार प्रयास करूंगा। ये गारंटी मैंने पूरी ईमानदारी से पूरा करने का प्रयास किया है। लेकिन आने वाले पांच वर्ष हमारी बहनों बेटियों के अभूतपूर्व सशक्तिकरण के होंगे।
आने वाले पांच वर्षों में हर गांव में अनेक लखपति दीदियां बनेगी। आने वाले पांच वर्षों में गांव की बहनें नमो ड्रोन दीदियां बनकर खेती में नई क्रांति का आधार बनेगी। आने वाले पांच वर्षों में बहनों की आर्थिक स्थिति में अभूतपूर्व सुधार आएगा। हाल में एक रिपोर्ट आई है, इसके मुताबिक बीते दस वर्षों में गरीब कल्याण के लिए जो काम हुए हैं, उससे गांव के गरीब परिवारों की आय तेजी से बढ़ रही है। रिपोर्ट के मुताबिक शहरों के मुकाबले गांव में आय ज्यादा तेजी से बढ़ रही है। बीते दस वर्षों में 25 करोड़ देशवासी गरीबी से बाहर आए हैं, यानी बीजेपी सरकार सही दिशा में काम कर रही है। मुझे विश्वास है कि मध्य प्रदेश ऐसे ही तेजी से विकास की नई ऊंचाई प्राप्त करता रहेगा। एक बार फिर आप सभी को विकास कार्यों की बहुत बहुत बधाई देता हूं और आज आप इतनी बड़ी तादाद में वीडियो कॉन्फ्रेंस वाले कार्यक्रम में आए, आपने नया इतिहास बना दिया है। मैं आप सब भाई बहनों का हृदय से धन्यवाद करता हूं। धन्यवाद।